हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Chenab valley educator पे। स्टूडेंट्स, आज हम नाइन्थ क्लास से maths का chapter first the number system exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर वन करेंगे। ओके, क्वेश्चन क्या है? Is zero a rational number? क्या जीरो रैशनल नंबर है? Can you write it in the form of P upon Q? क्या आप इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं? Where P and Q are integers and Q not equals to zero. Students, कहता है कि रैशनल नंबर क्या होते हैं जो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं। ओके, इंट्रोडक्शन पार्ट में हम लोग पढ़ चुके हैं। अगर किसी ने इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखा है तो फटाफट जाकर के आप इंट्रोडक्शन पार्ट देखें, आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल इजी लगेंगे अगर आपको इंट्रोडक्शन पार्ट आप लोगों ने पढ़ा है तो। ओके स्टूडेंट्स, पहले रैशनल नंबर की बात करते हैं कि रैशनल नंबर्स क्या होते हैं। ऐसे नंबर्स जो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं, ठीक है, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं, but Q not equal to zero होना चाहिए। स्टूडेंट्स, क्यू जीरो क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि अगर आप किसी भी नंबर के अपॉन में जीरो रखोगे तो जीरो से कोई भी नंबर डिवाइड कभी नहीं होगा। जीरो का टेबल आप वन से पढ़ लो, जीरो आएगा, वापस फोर। आप जीरो का टेबल टू से पढ़ लो, थ्री से पढ़ लो, फोर से पढ़ लो, क्या आएगा? जीरो आता रहेगा ना, और वापस फोर आता जाएगा। तो इसका मतलब फोर को कोई फर्क ही नहीं पड़ा, फोर को तो डिवाइड कर ही नहीं पाया ये, है ना। तो जीरो जो होता है वो किसी भी नंबर को डिवाइड नहीं कर सकता। ओके स्टूडेंट्स, इसीलिए तो। लेकिन अगर हम बात करें जीरो की, तो जीरो के अपॉन में वन हो सकता है, मतलब पी के अपॉन में वन हो सकता है, है ना, मतलब पी जीरो हो सकता है बट क्यू जीरो नहीं होना चाहिए, है ना। तो ये नंबर भी क्या है? रैशनल नंबर है। स्टूडेंट्स, अगर जीरो के अपॉन में आपको कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है तो इसका मतलब वन डेफिनेटली होता है। ओके, टू देख लो, इसके अपॉन में वन होता है। आप कोई भी नंबर देख लो, जैसे कि अगर आप वन की बात करें तो वन भी रैशनल होता है, क्योंकि इसके अपॉन में क्या होता है? वन होता है। ऐसे नंबर जिनके अपॉन में कुछ नहीं होता उनके अपॉन में वन तो ऑलरेडी होता ही होता है। इसका मतलब जीरो क्या है? हमारा रैशनल नंबर है। स्टूडेंट्स, इसका आंसर क्या होगा? आपको लिखना है yes, zero is a rational number, ठीक है, यस यस लिख करके आपको लिखना है because, इसका रीजन देना है because, देखिए because zero equals to zero upon one which is in the form of P upon Q. तो जीरो को हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, डेफिनेटली लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, बहुत आसान है, बहुत ही आसान है। तो आप जीरो को रैशनल नंबर बोल सकते हैं स्टूडेंट्स, क्योंकि इसको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा, ठीक है। तो आज की बात अगर कोई पूछे जीरो क्या है, तो आप लोग बोल सकते हैं कि जीरो क्या है, रैशनल नंबर है। ओके, दिल मेरे तू दीवाना है, पागल है मैंने माना है, पल पल आहें भरता है, मिलने से क्यों डरता है, दिल मेरे तू दीवाना है। Okay students, thank you for watching.